नमस्कार साथियों उत्तर पर्देश में राजनेतिक सरगर्मी काफी तेज चल रही है और वहाँ पे अभी से ही बांग चल रहे हैं एक दूसरे के उपर क्योंकि चुनाव आने वाले हैं और अब जो नई बात सामने आई है उसमें उत्तर पर्देश के मुख्य मंतरी योगी आदितनाथ को शाफ साफ धंकी देते हुए अखलेश यादो जो की समाजवादी पार्टी के मुख्या है और मुलायम सिंह यादो के बेटे हैं उन्होंने शाफ कहा कि सीम अपनी भासा पे सयम रहें मेरे पीता जी के बारे में ऐसी बाते हैं तो बहुत नुक्षान हो जाए गाना अखलेश यादो का क्या कि सीम योगी द्वारा अब्बाजान शिएम यह एक बहुत णकान झाप लेकर हैं लेकिन मुखमंत्री अपनी भासा पर सयम रखें और मेरे पिता जी के बारे में अगर कुछ कहेंगे तो उनके बारे में भी बहुत कुछ कह सकता हूं मुख्यमंतरी में तब मेरे पिता जी के बारे में ऐसी बाते न करें उनको अपनी जुवान पर संतुलन रखना चाहिए यह सारी बाते कही है अखलेश यादोंने अखलेश यादोंने खुद को बीजेपी के नेताओं से बड़ा हिंदू नेता बताया हिंदू बताया तो स्रीयम योगी ने राम मंदिर के बहाने उन पर निशाना साधा था और स्रीयम योगी ने तंज कसते हुए कहा कि उनके अबाजान मुलायम सिम्जादों कहते थे कि वह अयोध्या में परिंदे को भी पर नहीं मारने देंगे लेकिन अब वहां राम मंदिर का निर्मान शुरू हो गया है और अगले तीन साल में बड़ा भध्य राम मंदिर बनेगा इसको इसके बात सहीं यह हंगा में स्टार्ट होगे उत्तर परदेश में आगे योगी ने यह चार सो सीट जीतने के दावे पर योगी ने चुटकी लेते वे का मैं तो हैरान हूं उन्हेंने पांच सो सीट क्यों नहीं बोला क्योंकि उत्तर परदेश में चार सो ही सीट है तो यह सब्दमान और यह जो आपसी जो यह चल रहा है कन्वर्सेशन यह लगाता राजितिक ग सब्दमान चलेंगे कैसे कैसी बाते होगे यह तो सुरुवात है कि अकलेश यादव ने जिस परकार से धंकी देते हुए मुक्मेंतरी योगी अधित्तनात को कहा यह बहुत ही गंभीर विशा है और उत्तर परदेश की राजनीति जो कि हमेशा देश की राजनीति का एक होगा और आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिए क्योंकि उत्तर परदेश के एक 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 विदान सवा और एक घर का एक गली का अपको अपडेट मेरे इस यूटुब चैनल को मिलेगा जैहिन जैभारत